एक छोटी सी चीटी थी जो अपने दल से भटक गई थी घर का रास्ता नहीं मिलने के कारण वो काफी देर से परिसान थी सभी चीटियों के साथ ये भी मिलकर चल रही थी मगर तेज हावा के कारण सभी चीटिया बिखर गई और छोटी चीटी अपने परिवार से दूर हो गई काफी देर भटकने के बाद चीटी को भूख और प्यास लगने लगी चीटी जोर जोर से रो रही थी तभी उसे एक टौफी गिरी हुई मिली चीटी को भूख लगी थी और टौफी मिल गई उसने जी भर के टौफी खाई और उसका पेट भर गया चीटी ने सोचा क्यों ना इसे घर ले चलू घर वाले भी खाएंगे टौफी बहुत बड़ी होने के कारण चीटी उसे उठा नहीं पा रही थी फिर भी उसने हिम्मत नहीं आरी और अपने दोनों हाथ और मूँ से टौफी को मजबूती से पकड़ कर घस इठते हुए घर का रास्ता ढूंडते हुए अपने घर पहुँच गई दोस्तो लक्षी कितना भी बड़ा हो रास्ते में कितनी भी मुश्किले क्यों नहो संगर्स करने से सफलता जरूर